दोस्तों, आज गांव में रहकर भी एक अच्छा जीवन यापन किया जा सकता है, बशर्ते एक सही तरीका, सही जानकारी आपके पास होना चाहिए, तो आप एक अच्छा खासा मुनाफा गांव में भी रह के कर सकते हैं। मैं बता दूं कि मैं हूं अभी बिहार के बक्सर जिले में डुमरांव प्रखंड के अंदर जो है धरहरा गांव है, वहीं पे अभी मैं आया हूं और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव जानकारी आप सबको मिलने वाला है। आज बहुत सारे हमारे भाई जो है पल्वराइजर आटा चक्की का बिजनेस कर रहे हैं, तो कैसे उसमें एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं आप यहाँ सामने से देख रहे हैं। और मैं बता दूं कि पहले जो है ये डीजल पे, डीजल इंजन जो ऑयल इंजन के नाम से आप जानते हैं, इस पे ये आटा चक्की चलता था, लेकिन आज जो है ये सोलर प्लेट पे शिफ्ट किए हैं। तो कितना मुनाफा हो रहा है सब कुछ जानेंगे, कैसे सोलर प्लेट काम कर रहा है और कैसे इनके जीवन में जो है बदलाव आया है, तमाम जानकारी आपको आगे मिलने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो आटा चक्की पल्वराइजर से संबंधित रहेगी, साथ ही सोलर प्लेट से भी संबंधित रहेगी, क्योंकि इसमें खास बात यह है कि सोलर प्लेट के माध्यम से जो है ये मिल काम कर रहा है। और आप जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये आटा चक्की मशीन है, ये धान कूटने वाली मशीन है, और पीछे साइड आप देखेंगे तो Oil Expeller यानी तेल मिल जिसको कहते हैं वो लगा हुआ है। तो तमाम शानदार जानकारी आप सभी को मिलने वाली है, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आखिरी तक देखिएगा। आप आपको पल्वराइजर, आटा चक्की, Oil Expeller से संबंधित जो है काफ़ी सारी वीडियो मिली होगी, लेकिन आज का वीडियो महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि आज के वीडियो में आपको यहाँ से जानकारी मिलेगी कि आप जो आटा चक्की का व्यवसाय कर रहे हैं या तेल मिल लगाए हुए हैं तो उसमें एक अच्छा कैसे मुनाफा कमाएंगे, तो इसी के ऊपर रहने वाली है। और ख़ास करके आज हम बात करेंगे कैसे सोलर प्लेट से आटा चक्की मशीन चलती है, Oil Expeller चलता है और कितना का बचत होता है। आज महत्वपूर्ण बिंदु यही सब रहने वाला है, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आखिरी तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए दोस्तों, यहाँ के जो ऑनर है उनसे बात करते हैं और अभी सब कुछ लाइव आपको सब कुछ यहाँ से मिलने वाला है। लाइव जानकारी आटा चक्की की मिलेगी, लाइव जानकारी सोलर प्लेट के बारे में आपको मिलेगा, सब कुछ हम एक एक करके आपको दिखाएंगे। तो सर यहाँ बगल में खड़े हैं, सर से बात करते हैं। सर, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
का भी स्वागत है।
सबसे पहले अपना नाम और ये आपका जो मिल है इसका पूरा पता हमारे दर्शकों को दीजिए।
हमारा नाम शैलेश कुमार है। हम बक्सर ज़िले में धरहरा गांव से हम बिलोंग करते हैं।
जी। तो ये जैसे आपका जो मिल है इसमें क्या क्या चीज़ का काम करते हैं?
हम इसमें गेहूं पीसते हैं, तेल पेरते हैं, मसाला पीसते हैं, धान का सीजन में धान, हाँ, धान का कुटाई करते हैं।
कुटाई करते हैं। बिल्कुल, जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये जो है आटा चक्की मशीन है, सामने में जो है आप धान कूटने वाली मशीन को देखते हैं और इसी से मसाला भी पिसाई का काम करते हैं सर।
मसाला इस चक्की से।
अच्छा, इसे पीसते अलग मशीन मशीन आपने लगाया हुआ है, तो देख आप देख सकते हैं। और शायद हल्दी वगैरह आपने पीसा है।
हाँ हाँ हल्दी अभी पीस रहे थे।
हाँ, तो देखिए ये इसमें हल्दी की पिसाई होती है, यानी मसाला की पिसाई, इसमें आटा की पिसाई, ये धान की कुटाई इसमें करते हैं और पीछे साइड जो है वो Oil Expeller है। तो इतना सारा काम जो है शैलेश जी करते हैं। अब बात करते हैं सर कि अभी हम अभी सर जैसे हम देख रहे हैं कि आपके यहाँ डीजल इंजन भी लगा हुआ है, बाहर भी रखा हुआ है, अंदर भी रखा हुआ है और छत पे जो है आप सोलर प्लेट लगाए हुए हैं, क्या ये मांजरा है?
अभी डीजल का खर्चा जो है ज़्यादा आने लगा और बेनिफिट हमारा ज़ीरो होने लगा।
हम्म,
तब तक हम हमारा दिमाग में आया कि एक सोलर हम लगा करके अपना कार्य करें। तो जब हम सोलर लगाए तो इससे हमारा अच्छा खासा पैसा माने बचत आ रहा है। हाँ दस से पंद्रह हज़ार रुपया प्रति माह हमारा आ रहा है बचत।
बचत हो रहा है।
हाँ बचत हो रहा है।
तो ऑब्वियस सी बात है कि जो जैसे तेल वगैरह का दामों में आए दिन इजाफा होता है, तो उससे आप परेशान हो गए थे, तो डीजल इंजन को छोड़ के आपने सोलर प्लेट के ऊपर आप शिफ्ट किए।
हाँ हाँ वैसे ही है।
कुल मिला के जो है अब दस पंद्रह हज़ार रुपए की महीने की जो उसमें आपका फालतू का जो खर्च होता था वो बच रहा है।
हाँ इसमें बचत हो रहा है। जो हमारा जो डीजल का पैसा उसमें लग रहा था उस वे सब पैसा हमारा बचत आ रहा है।
जी सर, तो एक चीज़ जैसे यहाँ आती है बात की, जैसे सोलर प्लेट का बात आता है तो लोगों के दिमाग में सबसे पहले बात आता है कि भाई ये हमारे बस की नहीं है, क्या एक आम आदमी इसको अफोर्ड कर सकता है, इसके बारे में सोच सकता है?
हर आदमी सोच सकता है, हर आदमी लगा सकता है, मगर अब जो है सो कि एक बार पैसा लगाइए और पच्चीसों साल तक ले इसको चलाते रहिए, पैसा कमाते रहिए इसमें।
अच्छा, जो कंपनी की तरफ से जो आपको अश्योर किया गया है, जो बताया गया है, वारंटी वगैरह एक तरह से दिया होगा, तो वो 25 सालों का दिया गया है।
हाँ पच्चीस साल का वारंटी दिया गया है।
कहने का मतलब कि एक वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, एक बार पैसा लगाइए और उसके बाद 25 साल तक निश्चिंत हो जाइए।
हाँ कमाते रहिए पच्चीस साल तक ले कोई।
तो, तो दोस्तों ये बहुत बड़ी बात है, आप अभी सर से सुन रहे हैं। ऐसी बात है कि एक बार जो आपका खर्च बैठेगा वो बैठेगा और 25 साल तक जो है आपको एकदम भूल जाना है, कोई ना बिजली का टेंशन ना डीजल पेट्रोल का जो टेंशन है वो भी बिल्कुल एक तरह से खत्म हो जाएगा सर।
हाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, उसमें कोई टेंशन ही नहीं है।
अब ये बताइए कि जैसे इंस्टॉलेशन वगैरह जो आपने करवाया तो उसमें कोई दिक्कत वगैरह भी हुई क्या?
कोई दिक्कत नहीं है, सारे कंपनी वाले आए, अपना कर कुर के सब चले गए, कोई दिक्कत नहीं है वो।
सब कुछ अभी हम सर से आग्रह करेंगे, सर थोड़ा सा एक बार सब कुछ चला के दिखाइए कैसे ये प्रॉपर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ताकि हमारे दर्शक जो हैं सामने से देखकर उनको तसल्ली हो।
ठीक है ठीक है, चालू कर दे रहा हूँ।
हाँ, तो चलिए दोस्तों, अब सर जो है मशीन चालू करेंगे और आपको सब कुछ जो है लाइव मैं दिखाऊंगा। यहाँ गेहूं की पिसाई होगी और मशीन जो है वो स्टार्ट हो गया है, तो सब कुछ अभी लाइव आपको दिखाऊंगा और सोलर प्लेट जहां लगा है उस जगह भी आपको लेकर चलूंगा, एक एक चीज वहां से भी जानकारी लेने की कोशिश करूंगा। दोस्तों अब हम आ गए हैं जहां सोलर प्लेट लगा है वहां पे, और अब यहाँ सोलर प्लेट कैसे काम करता है सब शैलेश जी से जानने की कोशिश करते हैं। सर सबसे पहले ये बताइए कि लगभग कितना, लगभग ये कितने केवी का है?
ओके, सोलह भी वाट है,
अच्छा, तो कितना एचपी तक का मोटर जो है इस पे चल जाता है?
दस एच पी का मोटर चलता है ये।
10 एचपी का।
कैसे ये काम करता है वो हमारे दर्शकों को बताइए।
काम ये अच्छा करता है, ये लगाने योग्य है। ये जो है सो कि अपना अब एक बार लगा दिया तो फिर हर, हर वक्त के लिए बिजली से मैंने बिल से मुक्त हो गया, ठीक है।
अच्छा, जैसे अभी हम नीचे देख रहे थे कि पुराना ज़माना का जो ऑयल इंजन होता है, जो डी, पेट्रोल डीजल पे चलता है, वो आप उस पर चलाते थे, तो लगभग कितना दिन उस पर चलाए?
उस पर तो हम तीस बरस लगभग चलाए।
मतलब पहले पिताजी भी ये काम करते थे?
हाँ हाँ, पहले करते थे और उसके बाद में हम कर रहे हैं।
और तो क्या उस वो लगाए हुए थे और अभी जो आप ये सोलर पावर लगाए हुए हैं, कितने का लगभग बचत हो जा रहा है?
अरे मान के चलिए इसमें पंद्रह से पंद्रह से दस हज़ार के बीच में हमारा बचत रहता है।
लगभग महीने का जो है, ऐसे अगर अभी जैसे वो उस पर जैसे पहले चला रहे थे तो उस पर अगर चलाते तो दस पंद्रह हज़ार रुपया आपका डीजल में खर्च हो जाता है, सो अब साफ वो बच रहा है।
हाँ, हो जाता था। बच रहा है, बच रहा
तो ये बताइए सर कि देख रहे हैं कि हम कहीं कहीं जो है उधर एक ऐसे खंभा जैसा लगा हुआ है कि ये लगा हुआ है, ये क्यों जरूरी है?
है। ये ज़रूरी है, जो आसमानी जो बिजली आता है उससे बचने के लिए ये लगाया गया है।
अच्छा, अच्छा, तो जनरली जो कभी-कभी जैसे बिजली गिरता है तो वो ना गिरे, उससे बचने के लिए जो है ये लगाए हैं।
हाँ, न गिरे, हाँ हाँ हाँ, उसी लिए, उसे बचने के लिए ये चीज़ लगाया गया है।
अब बात आती है सर कि जैसे अभी देखते हैं कभी-कभी मौसम में बहुत बदलाव आ जाता है, बारिश का मौसम अभी चल रहा है, तो क्या दिक्कत वगैरह भी आती है क्या, वो हमारे दर्शकों को बताइए।
इसमें दिक्कत वैसा नहीं है कुछ, वह इसमें दिक्कत ये है कि सूर्य भगवान नहीं है तो काम नहीं करता है, सूर्य भगवान है तो काम करने लगता है, माने किरण होना चाहिए इस पर, उसके बाद काम ये करता है, ठीक है। हाँ, बारिश के मौसम में कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है।
और ठंड वगैरह में जैसे कुहासा वगैरह लगा देता है तो उसमें
ज़्यादा कुहासा रहेगा तो उसमें दिक्कत है, उसके बाद थोड़ा बहुत माने कुहासे में दिक्कत नहीं।
अगर मान लीजिए कि कुहासा किए हुए है और हल्का भी अगर सूर्य भगवान अगर निकल जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है,
हाँ हाँ, सूर्य भगवान निकल जाएंगे तो उसमें चलने लगता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
चलने लगता है।
हाँ।
अब ये बताइए कि जैसे पहले जो आप इंजन इस्तेमाल कर रहे थे और अब सोलर प्लेट पे आ गए, तो जीवन में क्या बदलाव आया?
अरे जीवन में ही बदलाव आया कि जो है सो कि मान के चलिए उसमें डीजल में बहुत सारा पैसा लग जा रहा था, इसमें अब डीजल वाला पैसा बचता है और और जो बेनिफिट था वो भी हमारा बच रहा है। इसमें जो है पैसा हमारा जैसे डीजल वाला पैसा बच रहा है, पैसा से हम कुछ और दूसरा हम अपना काम कर रहे हैं, उ, उ, उसके बाद में डीजल से प्रदूषण वगैरह भी ज़्यादा होता है।
हम्म, हम्म। पहले जैसे चलाते थे तो ऑब्वियस सी बात है कि डी, डीजल पे चलेगा तो पोल्यूशन वगैरह होगा, तो वो अब नहीं होता है।
हाँ, अब नहीं हो रहा है। हाँ
एक तरह से सामाजिक दृष्टिकोण से भी जो है ये हितकर है।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा है ये, हर तरह से अच्छा है।
और, और ऊपर से आपका दस पंद्रह हज़ार रुपये जो है महीने में सेविंग हो जा रहा है।
हाँ, महीने, हाँ हाँ, हो जा रहा है, हो जा रहा है, खूब आराम से।
अब बताइए सर, ये जैसे सोलर प्लेट लगाया हुआ है तो अभी क्या-क्या इस पे काम कर लेते हैं?
हम इस पे मसाला पीसते हैं, गेहूं पीसते हैं, तेल पेरते हैं, यही सब काम होता है।
जैसे एक्सपेलर भी देख रहे हैं कि आपका चलता है, उसके बाद आटा चक्की भी बैठाए हुए हैं, तो वो आटा चक्की बात करें सर कि एक साथ में दोनों मशीन चल पर चलती है क्या इसे?
हाँ, हम्म, हाँ, चलती चलती है, दोनों मशीन एक साथ चल जाती है। दस एच पी का मोटर है ना हमारा, दोनों मशीन एक साथ चल जाता है।
दोनों चल जाता है।
हाँ, खूब आराम से चल जाता है।
कहाँ से ख्याल फिर कहाँ से आ गया आप इसके बारे में, सोलर प्लेट के बारे में सर आपको?
हम
जैसे आप पहले इस्तेमाल कर रहे थे डीजल इंजन, अभी जो है ये आप इस्तेमाल कर रहे हैं सोलर प्लेट।
एक बार हम चले गए थे ऐसे ही घूमते घूमते बलिया, तो वहाँ देखे कि एक सोलर से चल रहा है मिल। तो जब हम देखे तो उनके पास गए और उनसे पूछे, तो वो बताए हमको अच्छा तरीका से, और कंपनी वाले को भी नंबर वगैरह वहीं दिए।
वहीं से कंपनी वगैरह का लिए।
हाँ हाँ हाँ।
जैसे देश के अलग अलग हिस्सों से आपके जैसे व्यवसायी जो हैं लोग देख रहे हैं, और बहुत सारे ऐसे हमारे भाई हैं जो आज मौजूदा समय में जो है आटा चक्की का व्यवसाय कर रहे हैं, पल्वराइजर बहुत सारे हमारे जो सब्सक्राइबर हैं बैठे हुए हैं, तो उनको भी आपकी तरह कहीं ना कहीं फ़ायदा पहुंचे। तो अगर बात करें तो उनकी सहूलियत के लिए सवाल मैं पूछ रहा हूं कि कहां से आपने ये परचेज किया, कंपनी का डिटेल्स बता दीजिए।
हमने ये बनारस से लिए हैं, अन्या ग्रीन कंपनी का नाम है और इसका ऑफिस वगैरह सब बनारस में ही है।
हम्म, हम्म, बनारस में है।
हाँ वही
तो एक बात बताइए कि जैसे कंपनी से आपने संपर्क किया, कंपनी यहाँ लगा दी आपको, सर्विस वगैरह कैसा है?
खूब अच्छा है, सर्विस इसका खूब अच्छा है। एक बार हम यहाँ से फ़ोन किए, उसके बाद में वो लोग आए, जांच पड़ताल हमारा जगह के किए कि लगाने योग्य है कि नहीं, और उसके बाद हम फिर ऑफिस में गए, अपना बुकिंग करा कर आए, तो आ कर के लगा दिया।
हम्म, तो कंपनी से जैसे सपोर्ट वगैरह पूरा मिलता है?
हाँ हाँ, पूरा मिलता है सब कुछ, जो कुछ माने हमारा समस्या अभी अभी तो आया ही नहीं है।
हम्म,
यदि बीच में कभी कभी फ़ोन करते हैं तो खूब अच्छा से वो लोग बात करते हैं, पूछते रहते हैं हर वक्त, कोई समस्या तो नहीं है।
हम्म, हम्म।
हाँ,
कहने का मतलब कि पूरा सपोर्ट जो है, जो आपकी कंपनी है, जो जिस कंपनी से आपने परचेज किया है, पूरा सपोर्ट वगैरह आपको करती है।
हम्म, पूरा सपोर्ट करती है।
बताती है सर कि जैसे आप लगाए तो पैसा तो इसमें खर्च हुआ, तो कोई भी जैसे हमारे दर्शक भाई देख रहे होंगे तो वो जानना चाहते होंगे कि भाई अगर हम पैसा लगा रहे हैं, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, तो ऑब्वियस सी बात है कि आदमी सामने से श्योर होना चाहिए कि कितने दिनों तक ये चलेगा।
हाँ, पैसा
तो बात करें कि कितनी वारंटी वगैरह या गारंटी वगैरह की, तो क्या है?
इसमें वारंटी है पच्चीस साल का, कंपनी वाले बोले हैं कि हम चलाएंगे।
पच्चीस साल तक इसमें कोई समस्या नहीं आने वाली है।
हाँ, आने वाले कोई समस्या नहीं है, सब जो भी समस्या आएगा अपना कंपनी समझेगी। हमारा मिल पच्चीस साल इससे चलेगा।
एक बार सर हमारे दर्शकों को थोड़ा सा दिखाइए कैसे कैसे यहाँ सेटअप आपने लगाया है, और हम देख रहे हैं दो जगह करके लगाया है आपने, तो थोड़ा सा घूम के और कैसे कैसे यहाँ आपने सेटअप लगाया है कंप्लीट हमारे दर्शकों को दिखाइए।
ठीक है, आइए देख लीजिए।
आइए दोस्तों अंदर से भी थोड़ा सा देखते हैं। तरह से सर कि जैसे मान लीजिए कि छत पे आप हैं और धूप वगैरह ज़्यादा किया तो इसके अंदर रह भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, करंट वगैरह का तो कुछ नहीं है।
करंट वगैरह कोई दिक्कत नहीं, इसमें अर्थिंग पहले से ही लगाया गया है।
हाँ, तो आराम से एक जैसे छत पे भी दोपहर के समय भी यहाँ बैठ सकते हैं कुर्सी लगा के, और जो है हवा वगैरह का आनंद ले सकते हैं।
हाँ हाँ, बैठ सकते हैं, ले सकते हैं, ले सकते हैं।
तो ये अंदर से ऐसे सेटअप किया हुआ है ना, एंगल पे जो है ये लग, लगा हुआ है।
हाँ हाँ हाँ, एंगल जी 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 आई का एंगल है ये सब गट रहा हाँ
अच्छा जी आई का एंगल है।
और
ये सब लंबा टाइम चलने के लिए सब इसमें जंग वगैरह नहीं लगता है, इसलिए इसको हम लगवाए और कंपनी वाले यही राय दिए कि नहीं यही लगाओ, तो हमने लगवा लिए।
हाँ हाँ बिल्कुल। हम्म। और जगह जगह देख रहे हैं कि वायर भी लगा हुआ है सर।
हाँ, सब ये कनेक्शन ए टू जेड माने एक सीरीज है ये सब।
अच्छा, सीरीज है ना, एक दूसरे से जोड़े हुए हैं।
हाँ, सब सीरीज है। हाँ, हाँ, सारे पैनल एक दूसरे से जुड़ा हुआ है।
हम्म।
हाँ,
तो दोस्तों आप देख सकते हैं, एक बार इधर भी दिखाना चाहूँगा कि ये पूरा लगभग सर कितना ये लंबा एरिया होगा?
ये हमारा चौवालीस फीट है, चौवालीस बाई अठारह का लिया है ये।
हाँ, चौवालीस बाई अठारह का है ना।
हाँ, अठारह का लिया।
और कुछ प्लेट आपने यहाँ भी लगाया हुआ है, कुछ उधर भी लगा हुआ है।
हाँ, यहाँ जगह कम हो गया तो फिर
अच्छा, इसलिए जो बचा तो उस साइड लगा दिया आपने।
हाँ, बाईस प्लेट यहाँ लगवाए और आठ प्लेट वहाँ लगवा दिया।
एक बात बताइए कि जैसे ये सब प्लेट वगैरह छत पे लगा लिए तो कोई दिक्कत उससे तो दिक्कत नहीं होने वाला?
कोई दिक्कत तो कुछ नहीं होने वाला है।
हैं। और ये जो है दूसरा सेटअप है, चूंकि थोड़ा सा जगह का दिक्कत था सर के पास, तो इसीलिए जो प्लेट बचा उसको आपने इधर लगा लिया है,
हाँ हाँ, आठ प्लेट हम यहाँ पर लगवाए और बाईस प्लेट वहाँ लगवा दिए हैं।
वहाँ लगाए।
हम अपना कनेक्शन करके अब सारा का करंट हमारा मिल में यहाँ से जला, चला जाता है।
हम्म, चला जाता है।
हम्म।
तो एक तरह से समझिए कि बिजली वगैरह का जो टेंशन है या जो आपका डीजल पेट्रोल का जो खर्च होता है वो पूरी तरीके से आपका बच गया है।
हाँ, पूरी तरह से हमारा।
वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, एक बार जो पैसा लगा लगा, उसके बाद एकदम आप निश्चिंत हो जाइए लाइफ टाइम के लिए।
हाँ हाँ, लाइफ टाइम के लिए निश्चिंत निश्चिंत हो जाना है इससे।
जी जी। ये टोटल आपको लगाए हुए कितने दिन हो गए?
हमारे को लगाए हुए लगभग सात से आठ महीना हुआ है लगभग।
आठ महीने। तो लगभग आठ महीने में कोई शिकायत वगैरह आई सर?
कुछ नहीं, कोई कोई दिक्कतें नहीं है इसमें, कोई समस्या का नाम ही नहीं है इसमें कि क्या चीज़ खराब होने वाला है, इसमें कुछ है ही नहीं।
जी जी बिल्कुल। अब एक चीज़ सर है कि ये ओपन एरिया में लगा हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है कि धूल वगैरह भी इस पे आएगी, तो क्या इसको कुछ साफ वगैरह भी करना पड़ता है? क्योंकि अगर सन रे जब डायरेक्ट आएगा और बिल्कुल ये प्लेट साफ रहेंगी तभी जो है ये प्रॉपर रूप से काम करेगा, तो क्या साफ सफाई या धोने वगैरह की भी जरूरत पड़ती है?
हाँ, बीच बीच में कभी कभी धोना होता है।
करना पड़ता है साफ, तभी प्लेट जो है प्रॉपर तरीके से काम करेगा।
हाँ, पंद्रह से बीस दिन में। हाँ, प्लेट यदि फ्रेश है तो अच्छा काम कर रहा है, नहीं फ्रेश हुआ तो थोड़ा दिक्कत होएगा, मगर करेगा काम वो ऐसा।
हम्म। बिल्कुल दोस्तों, ऑब्वियस सी बात है कि जब ये साफ रहेगा तभी प्रॉपर तरीके से जो है ये प्लेट काम करेगा। तो सर एक चीज़ अब ये मान के चला जाएगी, जैसे 25 साल की बताया आपने बताया कि कंपनी की तरफ से वारंटी मिली है, तो अगर दस हज़ार रुपये भी महीने का अगर सेविंग जोड़े तो एक साल का जो है एक लाख बीस हज़ार रुपये का बचत है, यानी अगर 25 साल का जोड़ लें तो मोटा मोटी 30 लाख रुपए का बचत जो है इसमें साफ है।
हाँ,
बहुत बहुत धन्यवाद सर जानकारी देने के लिए और समय देने के लिए।
Thank you.
तो दोस्तों ये हैं शैलेश जी और सर बिहार के बक्सर ज़िले के अंदर जो डुमरांव है, डुमरांव के अंदर सर का गांव है, है धरहरा गांव है, वहीं पे सर जो है आटा चक्की का व्यवसाय साथ ही तेल मिल यानी Oil Expeller का काम कर रहे हैं। और इन्होंने और ये जो है सोलर प्लेट पे जो है आज काम कर रहे हैं। पहले जैसा कि इन्होंने बताया, आपने वीडियो के माध्यम से भी देखा कि ऑयल इंजन पे काम कर रहे थे जिसमें डीजल का इस्तेमाल करते थे, तो उससे एक तो ऑब्वियस सी बात है कि पोल्यूशन भी होता है और आज तेल का आप जानते ही है समय के अनुसार कितना उसके कीमतों में इजाफा हो रहा है, तो एक उससे बचने के लिए इन्होंने सोलर प्लेट का चयन किया और अच्छे से आज जीवन यापन कर रहे हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। आपकी सहूलियत के लिए मैं सभी का कंप्लीट डिटेल्स लेके स्क्रीन पे दे दूंगा, आप चाहें तो संपर्क करके और बेहतर तरीके से वहाँ संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं। ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक या इंस्टा पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें और अगर यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।